बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं हसान फरीद, आपका फिजिक्स टीचर। स्टूडेंट्स, आप लोग जानते हैं कि चैप्टर नंबर एट की थ्योरी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम करेंगे चैप्टर नंबर एट के numerical. तो आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट numerical की स्टेटमेंट से। What are the wavelengths of a television. इससे पहले कि मैं पूरी स्टेटमेंट पढ़ूं, मैं यहाँ कुछ हेडिंग्स दे देता हूँ एक गिवन डाटा की, ताकि जो भी डाटा गिवन है मैं उसको इकट्ठा करके एक जगह पर लिख दूँ। उसके बाद जो हमें मालूम करना है, जो रिक्वायर्ड है, which is to be found, वो लिख दें और फिर हम इसके सॉल्यूशन की तरफ आते हैं। Numerical बहुत आसान है, जरा देखते हैं जी। What are the wavelengths of a television station which transmits vision at this frequency and sound at this frequency. आपको पता है टेलीविजन से दोनों चीजें आ रही होती है ना, तो हमारे पास जो waves हैं विजन की वो है 500 मेगाहर्ट्ज की। तो हम फ्रीक्वेंसी लिखने लगे हैं उसकी, लेकिन एफ के साथ छोटा सा वी लिख देता हूं ताकि पता चले कि ये जो हमारे पास विजन फ्रीक्वेंसी है। उसके बाद sound है, उसके बाद मैं एफ एस लिख देता हूँ। Sound की फ्रीक्वेंसी है 505 megahertz respectively. Take speed of electromagnet wave as 3 into ten raised power 8 meter per second. वो कहता है कि आप जो स्पीड ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक waves हैं, वैसे आपको मालूम है ये चीज़ ना भी दी हो तो ऑब्वियस है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक waves की जो स्पीड है वो 3 into ten raised power 8 metre per second होती है। अब हमारे पास वो कहता है what are the wavelengths, तो ये जो फ्रीक्वेंसीज दी हुई इनकी पर्टिकुलर wavelengths फाइंड आउट करनी है, यानी विजन वाली लैम्डा और sound की जो लैम्डा है, ये दोनों चीजें हमें मालूम करनी है। अब जरा देखिए, F गिवन है, V गिवन है और लैम्डा पूछा हुआ है, तो यहाँ पर तो सिंपल हमारे वेव इक्वेशन लगेगी जो कि कहती है V is equals to F lambda. तो अब क्योंकि मैंने दो दफा लैम्डा निकालना है तो मैं ये इक्वेशन दो दफा लगाऊंगा, V is equals to F lambda और V is equals to F lambda. एक में मैं विजन की बात करूंगा तो फ्रीक्वेंसी भी विजन की होगी और wavelength भी विजन की होगी। एक में मैं sound की बात करूंगा तो दोनों चीजें sound से रिलेटेड होंगे, तो मैं सिंबल्स डिफरेंट दे रहा हूँ। यहाँ क्योंकि मुझे लैम्डा वी मालूम करना है तो लैम्डा वी को मैं एक तरफ रखता हूँ, तो ये एफ वी इधर मल्टीप्लाई हो रहा है तो जाकर वी से डिवाइड हो जाएगा। यहाँ भी लैम्डा एस मालूम करना है तो एफ एस उधर जाकर डिवाइड हो जाएगा। अब आप लोग जानते हैं कि v जो है वो three into ten raise to the power eight है, जबकि जो एफ वी है वो है 500 मेगा हर्ट्ज, मेगा की जगह ten raise to power six लिख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद <clears throat> लैम्डा एस जो है वो three into ten raise power eight ऊपर आ जाएगा, उसमें नीचे एफ एस है और वो है 505 मेगा हर्ट्ज, तो 505 लिख के मेगा की जगह 10 की पावर 6 लिख देता हूँ। लो भाई, अब इनको डिवाइड करते हैं और देखते हैं कि क्या आंसर आता है।
तो हमारे पास इसकी wavelength आएगी 0.6, और wavelength क्योंकि लेंथ है तो इसका यूनिट जो है वो मीटर्स, 0.6 मीटर्स। यहाँ पर देखते हैं जी लैम्डा एस कितना आता है, इसके लिए भी हमें डिवाइड करना पड़ेगा। ये आ जाएगी जी 0.59 मीटर्स। तो स्टूडेंट्स यहाँ हमारा फर्स्ट numerical कंप्लीट होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट numerical पे और देखते हैं कि उसकी स्टेटमेंट क्या कहती है। तो आइए स्टूडेंट्स इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि क्या डेटा मौजूद है numerical को सॉल्व करने के लिए और क्या कुछ हमें मालूम करना है। तो कहते हैं कि a person on the sea shore observes that 48 waves reach the shore in 1 minute. 48 waves in 1 minute. आपको मालूम है फ्रीक्वेंसी क्या होती है? फ्रीक्वेंसी होती है number of waves in 1 second. उस वो जो बता रहा है वो भी एक फ्रीक्वेंसी ही बता रहा है, लेकिन वो बता रहा है 48 waves in 1 minute. 48 waves per minute, ये फ्रीक्वेंसी है, मगर ये फ्रीक्वेंसी एसआई यूनिट्स में नहीं है, मिनट की जगह सेकंड होना चाहिए क्योंकि हम फ्रीक्वेंसी मेजर करते हैं पर सेकंड में। तो आपको मालूम है नीचे मिनट है, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, तो इसको 60 से डिवाइड कर देते हैं। तो अब यहाँ पर वेव पर मिनट की बजाय पर सेकंड आ जाएगा। 48 को 60 से डिवाइड करते हैं पहले, तो ये हमारे पास आ जाएगा 0.8, और waves पर सेकेंड हर्ट्ज होता है, तो ये हमारे पास फ्रीक्वेंसी आ गई। तो दी हुई थी फ्रीक्वेंसी, लेकिन हम लोगों ने उसको स्टैंडर्ड यूनिट्स में कन्वर्ट कर लिया। If the wavelength of the wave is 10 meter, wavelength is 10 meter, ये भी हमें गिवन है। Then find the velocity. लो भाई, v velocity of the wave मालूम करना है। इन तीन चीजों को देखकर एक ही इक्वेशन जहन में आती है और वो है v is equals to F lambda, जिसको हम लोगों ने प्रीवियस numerical में भी यूज किया। तो वही फार्मूला अप्लाई करते हैं, v is equals to F lambda. You just have to put the values of F and lambda. F की ये वाली वैल्यू ना पुट कर दीजिएगा, स्टैंडर्ड वैल्यू पुट कीजिएगा 0.8, लैम्डा इज 10, तो ये हमारे पास आंसर बन जाएगा 8 मीटर अ सेकेंड। तो बस स्टूडेंट्स इतना सा numerical था। चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड पर, देखते हैं कि नेक्स्ट numerical किस तरह से करना है।
तो आइए स्टूडेंट इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं। In a rippletank 500 waves passes through a certain point in 10 seconds. ये डाटा दिया हुआ है, इसको नोट करते हैं और इसके साथ देखते हैं कि हमसे क्या पूछा जा रहा है, रिक्वायर्ड क्या है, और फिर हम आएंगे सॉल्यूशन की तरफ। सबसे पहले वो कहते हैं कि 500 waves हैं इन 10 सेकेंड्स, 10 सेकेंड में 500 waves हैं। फ्रीक्वेंसी क्या होती है, एक सेकंड में कितनी waves हैं, तो निकाली जा सकती है, उसको गिवन डाटा में ही हम एडजस्ट कर देते हैं। तो 500 waves हैं 10 सेकंड्स में, तो एक सेकंड में कितनी होंगी, तो 10 से डिवाइड कर दें, तो फिर हमारे पास ये आ जाएगा 50 waves इन 1 सेकेंड। और waves या साइकिल्स या वाइब्रेशंस इन 1 सेकेंड या पर सेकेंड is called hertz. तो ये यूनिट में आप 50 हर्ट्ज लिख देंगे। If the speed of the wave is, speed of the wave is 3.5 meters per second. This is the second thing which is given. Speed of the wave is 3.5 meters per second. Then find wavelength of the wave. तो wavelength मालूम करनी है, लैम्डा फाइंड आउट करना है। स्टूडेंट्स फिर वही डाटा है आपके पास, ये बहुत आसान है, आप लोगों ने दोबारा से वही फार्मूला अप्लाई करना है, v is equals to F lambda, जिसे हम वेव इक्वेशन कहते हैं। लेकिन इस दफ़ा हमें लैम्डा मालूम करना है, तो हम लैम्डा को एक तरफ रखेंगे, फ्रीक्वेंसी इधर मल्टीप्लाई हो रही है तो जाकर v से डिवाइड हो जाएगी। तो अब जरा देखिए, v 3.5 मीटर्स पर सेकेंड है, f frequency ये वाली वैल्यू पुट करेंगे 50 हर्ट्ज है, तो इसको डिवाइड करके आंसर निकाल लेते हैं। तो ये आंसर आया 0.07 और wavelength का यूनिट होता है मीटर्स। तो स्टूडेंट्स ये तो हो गए फर्स्ट थ्री numericals. चलते हैं फर्स्ट बोर्ड पर, देखते हैं कि बाकी numericals को कैसे सॉल्व करना है। तो आइए स्टूडेंट इस numerical की स्टेटमेंट देखते हैं। A string of guitar 1.3 meter long. तो डाटा दिया हुआ है, हम ये डाटा इकट्ठा लिख लेते हैं। सबसे पहले उसने बताया कि गिटार जो है, string of guitar is 1.3 meter long, तो ये लेंथ दी हुई है 1.3 metres. Vibrates with 4 nodes. आइए इसको जरा एक दफा ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास एक स्ट्रिंग है, वो दोनों तरफ इस सपोर्ट से जुड़ी हुई है, चार नोड्स बन रहे हैं। आपको पता है एंड पर तो वैसे ही नोड्स बनते हैं, तो दो नोड्स तो ये हो गए, ठीक है। इसके अलावा दो मजीद नोड्स हैं, तो वो मैंने इस तरह से बना दिए। तो अब ज़रा देखिए, जब मैं ये वेव कंस्ट्रक्ट करूँगा, क्योंकि यहाँ नोड है, तो ये हमारे पास वेव बन रही है, ठीक है। इसमें चार नोड्स हैं, एक, दो, तीन और चार, लेकिन लूप्स इंपॉर्टेंट हैं, तीन लूप्स बने हैं चार नोड्स की वजह से, और लूप्स को हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, तो एन के बारे में मैं कहूंगा ये थ्री लूप्स है, ठीक है, n is equal to three. Find the wavelength and speed. लो भाई दो चीजें मालूम करनी है, wavelength, क्योंकि तीन लूप्स बन रहे हैं तो मैं तीन लूप्स वाली wavelength कह देता हूं लैम्डा थ्री, और स्पीड मालूम करनी है। अच्छा, in the string if it vibrates at 500 hertz, इस वक्त इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो 500 हर्ट्ज है, तो 500 हर्ट्ज का मतलब क्या हुआ, 500 हर्ट्ज का मतलब हुआ कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी है तीन लूप्स में वाइब्रेट करने की वो 500 हर्ट्ज है। चलो जी, अब इसके सोल्यूशन की तरफ आते हैं। आपको मालूम है कि स्ट्रिंग्स के अंदर हम लोगों ने एक फार्मूला पढ़ा कि हमारे पास किसी भी सिचुएशन के अंदर जो wavelength है, यानी जनरल मैं कह देता हूं nth wavelength जो है, यानी किसी भी सिचुएशन की wavelength, वो बराबर होती है टू एल ओवर एन। अब हम कौन सी सिचुएशन की बात करें जिसमें तीन लूप्स बन रहे हैं, तो एन की वैल्यू थ्री पुट करेंगे तो इधर लैम्डा थ्री आ जाएगा, two as it is, L की वैल्यू तो हमें मालूम है 1.3 मीटर्स है, डिवाइडेड बाय एन की वैल्यू थ्री पुट करनी है जैसे कि मैंने पहले बताया आपको, तो यहां से हमारे पास wavelength आ जाएगी। ये लैम्डा हमारे पास आया 0.86 मीटर। तो ये चीज तो हमने मालूम कर ली। अब वो कहते हैं स्पीड निकालें, आपको मालूम है फ्रीक्वेंसी है, wavelength है, तो स्पीड के लिए तो वेव इक्वेशन यूज कर सकते हैं, तो v is equal to F lambda. ये थर्ड हार्मोनिक की बात हो रही है तो दोनों के साथ थ्री थ्री आ जाएगा। भाई एफ थ्री कितना है वो गिवन में था 500 हर्ट्ज, लैम्डा थ्री कितना है वो हमने फाइंड आउट किया 0.86, तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं और आंसर निकाल लेते हैं। 430 मीटर्स पर सेकेंड। तो दोनों चीज हम लोगों ने मालूम कर ली। चलते हैं फिफ्थ numerical की तरफ और देखते हैं कि उसकी स्टेटमेंट क्या कहती है। तो आइए स्टूडेंट देखते हैं कि इसकी स्टेटमेंट क्या कहती है। A tension of 400 newton, तो टेंशन दी हुई है सबसे पहली चीज, causes a 300 gram wire, mass दिया हुआ है 300 ग्राम्स, आपको मालूम है ये स्टैंडर्ड यूनिट नहीं है, इसको 1000 से डिवाइड करेंगे तब ये किलोग्राम्स में आएगी, तो ये बनेगी 0.3 kilograms. Wire of length 1.6 metre, लो भाई लेंथ भी दी हुई है, 1.6 meter to vibrate with a frequency of 40 hertz. Frequency भी दी हुई है 40 हर्ट्ज। पूछा क्या है, what is wavelength of that transverse wave. तो wavelength मालूम करनी है। अब जरा गौर करें इस पे, अगर मैं वेव इक्वेशन लगाऊं, वेव इक्वेशन क्या कहती है, v is equals to F lambda, तो यहाँ से मैं लैम्डा निकाल सकता हूँ v over f। तो लैम्डा उसने पूछा है ना wavelength, वो निकाली जा सकती है, लेकिन उसके लिए मुझे दो चीज़ें चाहिए, स्पीड और फ्रीक्वेंसी। अच्छी बात यह है फ्रीक्वेंसी गिवन है, देख रहे हैं आप लोग, लेकिन पूरे डेटा में कहीं स्पीड नहीं है। इसका मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे पहले किसी तरह से ये स्पीड ढूंढनी पड़ेगी और फिर उस स्पीड को उस फार्मूला में पुट करके लैम्डा यानी कि wavelength फाइंड आउट करनी पड़ेगी। तो आइए पहले हम स्पीड मालूम करते हैं। हम लोगों ने पढ़ा कि स्टेशनरी waves, हम लोगों ने पढ़ा कि स्ट्रिंग्स के अंदर जो ट्रांसवर्स वेव होती है उनकी स्पीड होती है tension multiply by length divided by mass of string. ये सारी टी, एल और एम तीनों चीजें मौजूद हैं, देख रहे हैं आप लोग। तो अब ये वैल्यूज पुट करते हैं हम, ये इसलिए दी हुई थी ताकि आप लोग स्पीड निकाल सकें, ठीक है। तो टेंशन की वैल्यू है 400, लेंथ है 1.6 मीटर्स और कैपिटल एम है 0.3। यहां से हमारे पास स्पीड आ जाएगी, स्पीड आ गई 46.2 मीटर्स पर सेकेंड, 46.2 मीटर्स पर सेकेंड। अब ये स्पीड आ गई ना, तो स्पीड भी आ गई, फ्रीक्वेंसी पहले से थी। अब हम लैम्डा फाइंड आउट कर लें, v over F। V speed है, अभी हम लोगों ने स्पीड मालूम की थी 46.2 मीटर पर सेकेंड, डिवाइड फ्रीक्वेंसी से करना है और फ्रीक्वेंसी है 40 हर्ट्ज। तो इनको डिवाइड करके देखते हैं क्या आंसर आता है। यह आता है one point one five one five metre answer आ गया, ठीक है। तो wavelength है 1.15 मीटर। चलते हैं नेक्स्ट numerical पर और देखते हैं कि उसकी स्टेटमेंट क्या कहती है। तो आइए स्टूडेंट्स देखते हैं कि क्या गिवन डेटा है और क्या पूछ रहा है वो। कह रहे कंपेयर करें। कंपेयर जब भी कहते हैं ना फिजिक्स में तो उसका मतलब है रेशियो लें। The theoretical speed of sound है हाइड्रोजन में और जो स्पीड ऑफ sound है हीलियम में, इनको कंपेयर करें। और कंपेयर का मतलब मैंने आपको क्या बताया कि रेशियो लें। तो मैं इसलिए लिख देता हूं कि वो क्या पूछ रहे हैं हमसे, speed of sound in helium to speed of sound in hydrogen की रेशियो पूछ रहे हैं, ठीक हो गया। अब गिवन डेटा में देखिए उसने हाइड्रोजन और हीलियम के बारे में जो डाटा दिया वो नोट कर लें। ये है molar mass of hydrogen. इस तरह से गैमा दिया हुआ है हाइड्रोजन के केस में 1.4, फिर मोलर मास ऑफ हीलियम दिया हुआ है 4.0 ग्राम्स पर मोल, गैमा हीलियम दिया हुआ है 1.66 और आर की वैल्यू दी हुई है 8.334 जूल्स पर केल्विन पर मोल। अब ये सारी जो चीज़ें हैं ये हमें गिवन है। अब हम आते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ। आप लोग जानते हैं कि जो स्पीड ऑफ sound का फार्मूला हम लोगों ने पढ़ा था वो था गैमा पी। अब स्टूडेंट्स आप लोग जानते हैं कि जो हम लोगों ने स्पीड ऑफ sound का फार्मूला पढ़ा था वो था under root gamma R T over M. अब यही फार्मूला जो है मैं हाइड्रोजन के लिए भी लिखूंगा और हीलियम के भी लिखूंगा। तो जब मैं इसी फार्मूला को हीलियम के लिए लिखूंगा तो यहाँ V के साथ एच ई आ जाएगा हीलियम के लिए, गैमा हीलियम का डिफरेंट है तो गैमा के साथ भी एच ई आ जाएगा, आर तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है वो तो सेम होगा, टेम्परेचर हमने एक ही रखा हुआ है, नीचे जो मैस है वो भी हीलियम का ही आ जाएगा। ये हीलियम के लिए उसी इक्वेशन को लिख दिया मैंने। अच्छा, अब मैं इसी इक्वेशन को हाइड्रोजन के लिए लिखता हूँ, तो जहां जहां हीलियम लिखा था वहां वहां हाइड्रोजन लिख दूंगा। तो गैमा के साथ hydrogen, R T as it is आ जाएगा और नीचे मैस के साथ हाइड्रोजन। अब मैं क्या करता हूँ, इन दोनों को मैं डिवाइड करता हूँ, ठीक है। तो ज़रा देखिए, जब मैं इन दोनों को डिवाइड करूंगा तो left hand side left hand side से डिवाइड होगी और right hand side right hand side से डिवाइड होगी। यहीं पर ही कर रहा हूँ, R T under root R T under root cancel हो जाएगा, ठीक है जी। तो हमारे पास V helium over V hydrogen में यहाँ ऊपर क्या बचेगा, under root gamma helium over mass of helium divided by यहां पर नीचे gamma hydrogen over mass of hydrogen.
अब मैं क्या करता हूँ जी, इसको अरेंज कर देता हूँ। तो आपको मालूम है गैमा हीलियम तो ऑलरेडी ऊपर था, लेकिन ये मैस ऑफ हाइड्रोजन क्योंकि डिनोमिनेटर के नीचे डिनोमिनेटर में, तो ये ऊपर चला जाएगा, divided by mass of helium नीचे आ जाएगा, और ऑलरेडी गैमा हाइड्रोजन तो नीचे था ही। इसको पुट करके वैल्यूज को आंसर निकालते हैं। ये सारी चीज़ें हमें गिवन है। गैमा हीलियम कितना है जी, गैमा हीलियम है 1.66 और हाइड्रोजन का मैस है 2.08 डिवाइडेड बाय गैमा हाइड्रोजन है 1.4 और मैस ऑफ हीलियम है 4.0 और फिर सारी चीज़ का अंडर रूट। तो ज़रा देखते हैं। तो स्टूडेंट्स इसका आंसर आया 0.78। दूसरे अल्फाज में हीलियम, अगर मैं हाइड्रोजन को उधर ले जाऊं तो 0.78 times the speed of hydrogen. दूसरे अल्फाज में हीलियम में हाइड्रोजन के मुकाबले में साउंड की स्पीड कम होगी, और ये हम लोगों ने पढ़ा कि जिस गैस की डेंसिटी ज़्यादा हो उसमें स्पीड ऑफ साउंड कम होती है, और जिस गैस की डेंसिटी कम हो स्पीड ऑफ साउंड ज़्यादा होती है। तो ये हम लोग देख रहे हैं कि हीलियम ज़्यादा डेंस थी तो उसमें देखें हाइड्रोजन के मुकाबले में स्पीड ऑफ साउंड कम होगी, 0.78 टाइम्स आ रहा है। तो स्टूडेंट्स अब बाकी numerical हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।